Students students welcome to GEOMETRY SCHOOL. Students आज मैं आपको कराऊंगा 1000 सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज में सेट नंबर 35। अब तक मैं आपको 34 सेट्स करा चुका हूँ। अगर आपने उनकी प्रैक्टिस नहीं करी है तो ये आपके लिए बहुत ही मुश्किल होगा एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर करना, क्योंकि आपका एग्जाम की डेट क्या है, एग्जाम की डेट है आपकी 9 जनवरी, ये Sainik school की है। तो 9 जनवरी वाले जब एग्जाम में आप बैठेंगे, अगर आपने सफिशिएंट प्रैक्टिस करी होगी क्वेश्चंस की, तो क्वेश्चन को आराम से रिकॉल कर पाएंगे, आराम से उसको क्वेश्चन को, अ, टैकल कर पाओगे। Otherwise it will be very difficult for you to crack that particular question. Further rastriya military schools के फॉर्म भरे जा रहे हैं। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स 8 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, तो उसका फॉर्म भर लीजिए। और उसकी जो एग्जाम की डेट है वो 23 जनवरी है, उसमें भी ये वीडियो इक्वली इंपॉर्टेंट होगा। उसमें भी क्योंकि Reasoning का पोर्शन आता है, उसमें तो Reasoning 50 क्वेश्चन आते हैं, Reasoning के 50 क्वेश्चन आते हैं, तो वहाँ पे तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेक्शन। तो ये वहाँ पे भी आपकी हेल्प करेगा, और जो आपका 9 जनवरी को एग्जाम है वहाँ पे भी हेल्प करेगा। साथ में आर आई एम सी राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज में भी Reasoning के 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं, तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं आपको कि, अ, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स के देखो ये हमारे प्रीमियम कोर्सेज, आप इनको अवेल कर सकते हैं। जगुआर कोर्सेज हमारा 9th क्लास के लिए और चिनूक कोर्सेज हमारा 6 स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड के लिए। कंप्लीट पैकेज है ये, आपको 100% आपके सिलेबस को कवर करता है। आपको इसमें सारा syllabus detail as per official website वो सब इसमें मिलेगा। चलिए बर्निंग क्वेश्चन देखते हैं लास्ट टाइम का। हम्म, this is the burning question that I gave you in the last time. So देखिए अब यहाँ पे ये, ये क्या है, पेपर फोल्ड, अ, फोल्डिंग का क्वेश्चन है, पेपर फोल्ड एंड कटिंग। तो पेपर को इस डायरेक्शन में फोल्ड किया गया और फिर इसको इस डायरेक्शन में फोल्ड किया, यहाँ से फिर इसमें कुछ 3 टाइप्स के कट इसमें लगाए गए। एक आपको रेक्टेंगुलर कट लगाया गया, एक आपको, अ, अ, सर्कल टाइप का क-, कट लगाया गया और एक ट्रायंगुलर कट लगाया गया। अब फिर इसको ओपन किया गया, जैसे इसको फोल्ड किया जाता है ऐसे ही इसको ओपन किया जाता है। अब आपको बताना है क्या फिगर निकल के आएगी। तो देखिए इसमें क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन में पहले तो एलिमिनेट करिए। एलिमिनेट करेंगे तो जैसे यहाँ पे जब इसको ऐसे ओपन करेंगे तो यहाँ से खुलेगा, और जब इन दोनों को ओपन करेंगे, जब इन दोनों को ओपन करेंगे इस साइड, तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे आएगा आपका रेक्टेंगल और एक रेक्टेंगल यहाँ पे आएगा। तो टोटल रेक्टेंगल हो गए 4। इसमें भी 4 रेक्टेंगल है, इसमें भी 4 है, इसमें भी 4 है, यहाँ पे 2 रेक्टेंगल है। ये ऑप्शन हो गया गलत, एक रेक्टेंगल और 2 रेक्टेंगल, क्लियर, ये ऑप्शन हो गया गलत। तो इस ऑप्शन को तो जाइए आप भूल। अब बात आती है जो ये आपका, जो देखो ये तो हो गया गलत, जैसे ये वाला है, जैसे यहाँ पे एक सर ये आएगा और यहाँ पे एक आएगा, अंडरस्टैंड, यहाँ पे आएगा इस डायरेक्शन में आपका ये आएगा इस डायरेक्शन में, क्लियर, यहाँ पे आएगा। और जब इसको आप ओपन करेंगे तो ये, ये दोनों, दोनों सर्कल बाहर की साइड आएंगे और यहाँ पे आएगा आपका रेक्टेंगल ऐसे और ऐसे। लेकिन, हाँ, लेकिन अब अगर देखो तो यहाँ पे, यहाँ पे ये दोनों हो गए, सही है। ये यहाँ पे, आ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये है, ये, ये नीचे आने थे, ये लेकिन ऊपर आ गए। ये जो सर्कल्स है ये नीचे आने थे लेकिन ये ऊपर आ गए, तो जो ओवल शेप है, जो ओवल शेप है नीचे आनी थे, तो ये भी हो गया आपका गलत। अब बचता है ये वाला, तो दो गलत हो गए आपका। यहाँ पे अगर देखो तो इनकी डायरेक्शन जो ट्रायंगल्स है इनकी डायरेक्शन सही नहीं है, इनकी डायरेक्शन अलग है, बिल्कुल सेम डायरेक्शन है, नई डायरेक्शन दूसरी आएगी, तो ऑप्शन बचा आपका ये option three, three is the right choice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आ, ये था आपका लास्ट टाइम का क्वेश्चन, बर्निंग क्वेश्चन नंबर दो। दो क्वेश्चन मैंने आपको दिए थे। ये था सीरीज, आप इसमें रॉन्ग सीरीज बताना था कि कौन सा नंबर गलत फिट हो रखा है, मिसफिट, मिसफिट नंबर आपको इसमें बताना था। तो यहाँ पे देखिए कितना डिफरेंस है, सेवन का, यहाँ पे फोर्टीन का, तो यहाँ पे कितना आना चाहिए था, यहाँ पे आना चाहिए था ट्वेंटी वन का। यहाँ पे अगर मैं ट्वेंटी वन का डिफरेंस करता इसमें तो ये आता एट्टी वन, फिर यहाँ पे कितना ट्वेंटी एट का तो वन जीरो नाइन आ गया, फिर थर्टी फाइव का तो वन फोर फोर आ गया। तो सेवन के टेबल में डिफरेंस चला हुआ है, लेकिन यहाँ पे एट्टी टू नंबर ना आके एट्टी वन नंबर आना था, एट्टी वन नंबर आना था। तो जो रॉन्ग है, जो रॉन्ग नंबर कौन सा लिखा हुआ है, the, the wrong number is eighty two, option one is the right choice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आज का क्वेश्चन नंबर वन करते हैं। Select the Venn diagram that best illustrates the relationship between following classes. Animal में, कैटल में और काउ में आपको रिलेशनशिप बतानी है। तो एनिमल, एनिमल में तो देखो सारे लॉयन वगैरह सब टाइप के एनिमल, हॉर्स सब आ जाते हैं, लेकिन कैटल में कुछ स्पेशल एनिमल होते हैं, काउ आपका बुफेलोज, ये सारे शीप्स, गोट्स, ये किस में आते हैं, कैटल में आते हैं, अंडरस्टैंड। तो एनिमल का एक टाइप हो गया कैटल, और काउ भी, काउ क्या है, कैटल के अंदर आता है cow, cow is a type of cattle, understand. तो ये आपका बनेगा option number three, option number three is the right choice. Next question पे चलते हैं। In a certain code language roasted is written as nine one two eight two zero five four. Mystic को इन्होंने लिखा है ये वाला, फ्लेयर्ड को क्या लिखना है, अच्छा क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है। रोस्टेड देखिए R O S T E D, तो रोस्टेड को क्या लिखा है, आर का एक्चुअल कोड कितना होता है एटीन, ओ का कितना होता है फिफ्टीन, एस का नाइनटीन, ट्वेंटी, फाइव, फोर, ये कोड होते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है, कोड एक्चुअल में लिखा क्या है, nine Twelve eight two zero five four. तो मतलब डी तो ऐसे ही लिखा है, ये भी ऐसे ही लिखा है, ये भी ऐसे ही लिखा है, ये तो तीन तो ऐसे लिखे हैं। लेकिन अब नाइनटीन को लिखा है आठ, मतलब ये शुरुआत के तीन बिल्कुल सेम लिखे हैं और ये बाकी के तीन को उन्होंने बैक साइड से लिखा है। जैसे स्टार्टिंग से आर एट्टीन होता है, लास्ट से कितना होता है नाइन, स्टार्टिंग से ओ कितना होता है फिफ्टीन होता है, लास्ट से कितना होता है ट्वेल्व, स्टार्टिंग से एस कितना होता है नाइनटीन होता है, लास्ट से होता है एट। तो first three letters are written from the back side and the last three letters are written from the front side. तो ये कोड निकल के आया। अब इस कोड पे क्या करते हैं, हमें किसका निकालना है, फ्लेयर्ड का निकालना है। Flared F L A R E और डी। तो शुरू के तीन लेटर का कोड क्या होगा, लास्ट से आएगा और लास्ट के तीन का एज इट इज रहेगा। तो मैं पहले लास्ट के तीन का ही लिख लेता हूँ। आर का कितना होता है एटीन होता है, और ई का कितना होता है फाइव होता है, डी का कितना होता है फोर होता है। एटीन फाइव फोर देखिए पहले किसमें, तो इस ऑप्शन में नहीं है, इस ऑप्शन में नहीं है, अब दो ऑप्शन बच गए आपके, ये और ये। एफ का स्टार्टिंग से कोड सिक्स होता है तो लास्ट से कितना हो जाएगा twenty one, twenty one is U, twenty one किसका होगा यू का, तो यहाँ पे यू लिखिए। एल इज ट्वेल्व, लास्ट से फिफ्टीन, फिफ्टीन से कितना हो जाएगा ओ। ए पहला आया शुरू से, लास्ट से कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो यू ओ सॉरी, तो यू कितना हो गया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, ओ कितना हो गया आपका फिफ्टीन और ट्वेंटी सिक्स और एटीन और फाइव और फोर। तो ये आपका ये बन गया कोड। ये यू ओ का मतलब नहीं है, मैं लास्ट से कोड नंबर लिखने थे, मैंने ये लिख दिया। तो क्या आंसर बना आपका twenty one fifteen twenty six eighteen five four. Clear. चलिए, तो ये बना आपका आंसर ना। ये, ये नहीं, ये नहीं लिखना था। ये देखो स्टार्टिंग से एफ कितना है सिक्स है, तो लास्ट से कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन लिखो, नंबर लिखना है डायरेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ए डिनोट्स एडिशन, ए किसको एडिशन को, बी मल्टीप्लिकेशन को, सी सब्ट्रैक्शन को, डी डिवीजन को। Then what will be the value of the following expression. तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू बतानी है। सेवनटीन सी किसको डिनोट करता है, सी डिनोट करता है सब्ट्रैक्शन को, सब्ट्रैक्शन लिख दिए। और ट्वेल्व ए किसको करता है एडिशन को, तो एडिशन लगाइए ट्वेल्व ए, ब्रैकेट ऐसे ही रहेगा। सिक्स बी डिनोट कर रहा है मल्टीप्लाई को, तो मल्टीप्लाई करिए, फोर करिए। और डी किसको कर रहा है आपका, डी डिनोट्स डिवीजन, तो डिवीजन लगाइए, ए डी एट हो गया, ए एडिशन फिफ्टीन और डी डिवीजन फाइव। अब इस क्वेश्चन को सोल्व कर दीजिए आप। अब आपको बोर्ड मास के रूल्स रेगुलेशन आपको आते होंगे, मुझे पता है कि आपको भाई इतना तो आना चाहिए आपको, मैं इसमें यहाँ पे ये नहीं बताऊँगा आपको कि बोर्ड मास के रूल क्या, फिर वो एक नया टॉपिक बन जाएगा, वो आपको पता होना चाहिए। अब सेवनटीन ऐसे ही रहेगा, माइनस टू ट्वेल्व, प्लस सिक्स, ये ब्रैकेट ओपन करेंगे सबसे पहले तो सिक्स इंटू फोर कितना हो गया ट्वेंटी फोर, फिर होगा divide eight plus fifteen divide five. BODMAS में सबसे पहले क्या होता है, ब्रैकेट के बाद डिवीजन आता है, so seventeen minus twelve plus, अब इसको सोल्व करिए, यहाँ से कितना आएगा ट्वेंटी फोर को एट से डिवाइड करेंगे तो आएगा three. Similarly fifteen is divided by five, you will get three. Understand? So seventeen minus twelve plus six, seventeen and six that is twenty three minus twelve that is thirteen. So the answer is, sorry, twenty, uh, uh, twenty three minus twelve that is eleven. Clear? तो क्या आएगा आपका इलेवन आंसर आएगा। तो option B is the right choice. आपका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन टू, ऑप्शन टू इसका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In a certain code language por is written as K L F I. तो पोर को इन्होंने क्या लिखा, P O you are, पोर को लिखा इन्होंने के एल एफ आई। तो P O P O O sixteen हो गया, पी हो गया फिफ्टीन, यू हो गया ट्वेंटी वन, आर हो गया एटीन। अब देखो के, के को सिक्स, के किस, के स्टार्टिंग से कितना है, के शुरुआत से आपका इलेवन, लास्ट से कितना है सिक्सटीन, लास्ट से एल कितना है, एल है लास्ट, लास्ट से कितना, स्टार्टिंग से ट्वेल्व है, लास्ट से है फिफ्टीन। एफ कितना है लास्ट से, एफ एस ट्वेंटी वन, आई कितना है लास्ट से एटीन। मतलब जो ये स्टार्टिंग में लिखे हुए हैं शुरुआत से, ये जो कोडिंग है इनके लास्ट से लिखा हुआ है। ये हो गया कोड टी कोड। अब मैं लिखूंगा प्रोजेक्ट को सेम वे में, मैं लिखूंगा प्रोजेक्ट को P R O J E C T, project. तो पी, पी स्टार्टिंग से कितना होता है आपका, पी स्टार्टिंग होता है सिक्सटीन, तो लास्ट से कितना हो जाएगा, लास्ट से सिक्सटीन कौन सा रहेगा, आ, आपका रहेगा लास्ट, भाई देखो अब सिक्सटीन हो गया, लास्ट से कितना होना चाहिए, लास्ट से भी सिक्सटीन होना चाहिए। तो लास्ट से सिक्सटीन का मतलब क्या हो गया, शुरुआत से इलेवन, शुरुआत से इलेवन कौन है, शुरुआत से इलेवन है आपका के। अब आर स्टार्टिंग से कितना है एटीन, लास्ट से हो जाएगा नाइन, लास्ट से नाइन हो जाएगा, तो आपका शुरुआत से कितना हो जाएगा, तो आर कितना होता है अट्ठारह, तो कितना हो जाएगा नाइन, नाइन कौन सा होता है आई, ओ कितना होता है ट्वेंटी, ओ कितना होता है फिफ्टीन सॉरी, तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या है एल, जे कितना होता है टेन, लास्ट से कितना हो जाएगा तो ट्वेल्व, ये हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन कौन है P, K L I P, K L I P सिर्फ एक में ही है, के I L P सिर्फ इसमें ही है, के I L P पहले वाले में, तो ऑप्शन वन इसका राइट चॉइस है। टोटल सम लेटर का एक, एक प्रकार से अगर आप ये कहो तो इसको ऐसे भी कह सकते हो, टोटल सम जो आना चाहिए वो ट्वेंटी सेवन आना चाहिए। जैसे पी ओ यू आर है और के एल एफ आई है, इनका लेटर का सम देखो, पी कितना है सिक्सटीन, के कितना है 11, सम आ गया 27। ओ कितना है 15, एल है 12, सम आ गया 27। यू कितना है 21, एफ है 6, सम आ गया 27। आर कितना है 18, ये है 9, तो सबका सम 27 आ रहा है। तो आपको भी क्या करना है, प्रोजेक्ट में क्या करो आप, प्रोजेक्ट में पी का, पी की वैल्यू कितनी आ गई, पी की वैल्यू आ गई आपकी 16, सम आपको 27 करना है तो 11 ऐड करना पड़ेगा, तो ऐड करना पड़ेगा की, तो इस तरह से आपका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, इस इन्होंने ऑप्शन 3 दिखाया तो मैं इसको एक बार करता हूँ, फिर इसको अगर ऑप्शन 3 एक बार चेक कर लेता हूँ मैं। Project P R O J E C T, तो पी कितना है आपका, आ, ओ, ओ पी 16 हो गया, सम 27 होना चाहिए, तो मैं इसमें 11 ऐड करूँगा। 11 किसका है, के का, तो यहाँ पे आ गया के, ठीक है, के। आर कितना है 18, 9 ऐड करूँगा, 27 आ गया। आई किसका है, आई का, 9 किसका है, आई का। ओ कितना है 15, 12 ऐड करूँगा, 12 किसका है, एल का। जे कितना है 10, इसको 27 बनाना है तो कितना ऐड करूँगा मैं, 17 ऐड करूँगा ना, मैं 17 ऐड करूँगा, और 17 किसका है, क्यू का, ठीक है। तो कौन सा आंसर आएगा आपका, आंसर आएगा ये के I L P. ई कितना है 5, 22 ऐड करूँगा तो मैं ऐड करूँगा वी। सी कितना है आपका, सी थ्री है, 24 ऐड करूँगा, एक्स है 24 का। टी कितना है 27 ऐड करूँगा, जी। तो ये आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following number will replace the question mark in the given series. 27, इसमें क्या करिए, 2 ऐड करिए, इसमें 3 ऐड कर दिया, यहाँ पे कितना है 5 ऐड हो गया, यहाँ पे 7 ऐड हो गया, यहाँ पे 11 ऐड हो गया। तो क्या ऐड हो रहा है आपका, प्राइम नंबर ऐड हो रहा है, प्राइम नंबर। तो यहाँ पे कितना ऐड हो गया, 13 ऐड हो गया। तो यहाँ पे प्राइम नंबर 13 से अगली 17 है, 17 ऐड करेंगे तो आएगा 85। आंसर क्या है 85, option 3 is the right choice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 7 friends 7 girls A B C D E F G are sitting around a circular table facing the centre of the table. तो 7 है आपके, 7 को क्या करिए आप, इसको ऐसे सेंटर की तरफ उनको 2 3 4 5 6 7, 7 बैठ गए सेंटर की तरफ। अब E is sitting between D and C, तो ई क्या है, डी और सी के बीच में बैठा है, तो डी और सी का भी मुझे लोकेशन नहीं पता, डी इधर भी हो सकता है, डी, तो मैंने 2 कर लिया इसको। G is second to the right of E, A is third to the right of C. देखो ए क्या है, third to the right of C है, clear, A third to the right of E है। तो अगर मैं ए को यहाँ पे बैठा दूंगा, अगर ए को मैं यहाँ मान, लेट सपोज यहाँ बैठा दूँ और सी को मैं यहाँ मान लूँ, तो G second to the right of E, कोई इशू नहीं है। तो G second to the right, A is not to the B is between A and D. तो देखो इस तरह क्वेश्चन में मैं दो पॉसिबिलिटी भी लेके चलूँगा, ये ध्यान रखना, इस तरह क्वेश्चन है 1 2 3 4 5, थोड़ा सा इनको मैं तमीज़ से बैठाने दीजिए मुझे, 3 4 5 6 7, One two three four five six seven. अब शुरू से चलिए, E is sitting between D and C, तो ई मैंने यहाँ बैठाया, डी यहाँ पे और सी यहाँ पे। ई मैंने यहाँ बैठाया, सी यहाँ पे और डी यहाँ पे। एक बार मैंने डी इस साइड बैठाया और एक बार इस साइड। ऐसे चलते हैं इन क्वेश्चंस में। G is second to the right of E, A is third to the right of C, तो वन टू थ्री ए आएगा यहाँ पे, हाँ third to the right A आएगा यहाँ पे, क्लियर। अब B is between A and D, B क्या है ए और डी के बीच में, तो देखो बी यहाँ पे ए और डी के बीच में नहीं बैठ पाएगा। बी क्या है ए और डी के बीच में नहीं बैठ पाएगा। अगर देखो तो वैसे तो यहाँ बैठ जाएगा, अगर यहाँ बैठा लीजिए आप, क्योंकि इधर से भी बी और इस साइड से कोई दिक्कत नहीं। और B is between A and D, clear. हाँ, A is second to the left of D. अब देखो ए यहाँ पे क्या है, डी के सेकंड लेफ्ट में, A sits to the second to the left of D, ये सही बैठ रहा है, लेकिन यहाँ पे ये सही नहीं है, तो ये ऑप्शन हो गया गलत। Clear, A is second to the left of D, ठीक है। वो ओके, और ये यहाँ पे था E is second, E is sitting शुरुआत का वाला आपका, G is second to the right of E, G is second to the right of E, और यहाँ पे A B C D E F यहाँ पे आ गया आपका, अंडरस्टैंड। ये आपका second, who is at the third place to the right of F, तो first second third, third place पे कौन है, डी, अंडरस्टैंड। चलिए आंसर क्या है डी। नेक्स्ट पे चलते हैं। In a certain code fringe is written as, तो फ्रिंज को क्या लिखा है, F R I N G E, तो एफ, एफ का वैल्यू कितनी होती है सिक्स, आर की एटीन, आई की nine, fourteen, G seven, E five. तो क्या लिखे इन्होंने, six eighteen nine fourteen seven five, मतलब डायरेक्ट लेटर की कोडिंग इन्होंने लिखी है। आपको किसके बताने, प्लीज़ की, P L E A S E, तो P sixteen L twelve five A nineteen five, तो ये आ गया आपका sixteen twelve five nineteen five, sixteen twelve five one आएगा यहाँ पे, one sixteen twelve five one nineteen five, तो आ गया आपका option number two, two is the right choice. Next पे चलते हैं। आ, ये आपका फिगर कंप्लीशन सीरीज का क्वेश्चन है। तो देखिए ये यहाँ पे क्या था, सबसे पहले ये ब्लैक ऊपर था, नीचे हो गया, ऊपर था, नीचे हो जाएगा। तो इस बार क्या आएगा, ब्लैक नीचे आएगा। ब्लैक नीचे मतलब इस तरह से आएगा ये ब्लैक इसमें नीचे है, इसमें नीचे है, इसमें, इसमें नहीं है, इसे हटाइए। ये सर ये था, ये आपका सेकंड पे चला गया, ये आपका थर्ड पे चला गया, ये आपका फोर्थ पे चला गया और ये स्टार्टिंग में आ गया। सिमिलरली ये सेकंड पे, ये थर्ड पे ऐसे चला गया। तो इस बार क्या होगा, ये जो वाला पोर्शन है सबसे पहले पे आ जाएगा, ये वाला दूसरे वाला सेकंड पे चला जाएगा, ये आपका ये, ये स्टार इधर चला जाएगा आपका तीसरे नंबर पे, और लास्ट में चला जाएगा सर्कल। तो ये ऑप्शन आएगा। अब कौन से में है ये ऑप्शन? सबसे पहले आना चाहिए ये वाला रेक्टेंगल, तो ये गलत हो गया। और फिर आना चाहिए आपका ये, दोनों सही है। और फिर आना चाहिए आपका स्टार और आपका, आ, ये वाला। तो हाँ, हाँ, अब आता है पहले ये वाला था जो लेफ्ट में था, ये राइट में हो गया, ये लेफ्ट में था तो ये राइट में हो जाएगा, ये यहाँ पे क्या है लेफ्ट में ही है तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन बचा two, two is the right choice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ, देखिए आप क्या है, एच, एच से नेक्स्ट कौन सा है आई, आई से नेक्स्ट कौन सा जे, जे से नेक्स्ट कौन सा है के, के से नेक्स्ट कौन सा आएगा एल, क्यू से नेक्स्ट हो आर, आर से नेक्स्ट है एस, एस से नेक्स्ट है टी, टी से नेक्स्ट कौन आएगा यू, एल और यू, एल और यू इसमें है, एल और यू इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, कैंसिल हो गया। अब ओ से अगला चलिए पी, पी से अगला चलिए क्यू, क्यू से अगला चलिए आर, मतलब वन माइनस वन हो रहा है, minus one minus one minus one, तो कौन सा आएगा एन, तो कौन सा आएगा लास्ट में क्या आएगा एन, तो लास्ट में आएगा बिल्कुल एन, तो लास्ट में क्या आएगा एन, लास्ट में एन इन दोनों में से कौन सा है, इसमें नहीं है, इसमें है, तो option four is the right choice, four क्या है इसकी राइट चॉइस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आ, number, आ, letter word late, आ, word series है, वर्ड एनालॉजी जिसको बोलते हैं। कंप्लीट को क्या लिखा है अनफिनिश, कंप्लीट को लिखा है अनफिनिश, कंप्लीट का अपोजिट क्या होता है अनफिनिश्ड, डिफीट का अपोजिट क्या होता है विक्ट्री, डिफीट का अपोजिट क्या होगा विक्ट्री, तो इसका four is the right choice. Teacher क्या है स्कूल है, टीचर क्या है स्कूल में पढ़ाते हैं, नर्स कहाँ पे इलाज करती है हॉस्पिटल में, तो three is the right choice, क्या है थ्री इसका राइट चॉइस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अ, सरपेंट को क्या लिखा है उन्होंने, सरपेंट को लिखा है इन्होंने codex serpent, S E R P E N T, serpent, तो एस ई आर आ, इसको लिखा आर ई एस, मतलब ये ई ऐसे ही रहा, आर इधर आ गया, एस इधर आ गया, ये दोनों ने चेंज कर ली पोजीशन। फिर पी ऐसे ही लिखा, एन ऐसे ही हो गया, इसने और इसने चेंज कर ली, that is T N E. अब हम ऐसे ही करेंगे कॉन्टैक्ट में, C O N T A C T, T को तो ऐसे ही लिख दीजिए, ओ को ऐसे लिख दीजिए, सी को ऐसे लिखिए, एन इधर लाइए, सी इधर लाइए, ये दोनों ने पोजीशन चेंज करी, इन दोनों ने पोजीशन चेंज करी, T C A, T C A, clear, N O C T T C A, N O C T T C A, one is the right choice.
One is the right choice. Next पे आइए, आज का बर्निंग क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करिए इस क्वेश्चन को। लेटर मिसिंग आपका, लेटर सीरीज है, completion letter series, sorry completion number series का क्वेश्चन है, आप इसको करिए। 21 26 ऐसे चल रहा है, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा। हमारी ये प्रीमियम कोर्सेज है, आप इस क्विज कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं, वीडियो कोर्सेज भी अवेल कर सकते हैं। ऑल आर कंप्लीट कोर्सेज है, ये आपको कंप्लीट तैयारी कराएंगे, अ, Sainik school 6 के लिए और Sainik school 9 के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स से, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक जरूर करिए, क्योंकि 1000 questions, R I M C 500, 800 social science, maths, सारे सॉल्यूशन आपको यहाँ पे, सारे क्वेश्चन जो सीरीज होती है सब entrance exam की सब मिलेगी आपको यहाँ पे। कोई डाउट हो इन नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप करके या कॉल करके कोई भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सो स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.